तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आधार कार्ड में पिता का नाम हटा के पति का नाम कैसे जोड़ेंगे इसके बारे में, और साथ ही इसका address भी कैसे चेंज करेंगे इसके बारे में। तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और इस पर सर्च करना है UIDAI, और इसके बाद इसका पहला ऑप्शन जो है UIDAI, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ आपको अपने अनुसार लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। हम इंग्लिश सेलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ माय आधार पे क्लिक करेंगे और स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ गेट आधार का ऑप्शन मिलता है और इस पर हम डाउनलोड आधार पे क्लिक करेंगे। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ आधार नंबर और नीचे कैप्चा, इसके बाद लॉगिन विथ OTP पर क्लिक करना है। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक OTP आया है, उसे हम यहाँ टाइप करेंगे और इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, लॉगिन होने के बाद इस प्रकार से दिखेगा। यदि आपको आधार कार्ड डाउनलोड करना है, आधार डाउनलोड का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। और यदि आप ऑर्डर करना चाहते हैं PVC वाला, तो वो भी यहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं। और यदि आप address update करना चाहते हैं तो आपको इससे करना है, तो आपको इस तीर के निशान पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ अपडेट आधार ऑनलाइन इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको बता रहा है कि आप क्या-क्या इससे update कर सकते हैं ऑनलाइन से और क्या नहीं update कर सकते हैं। तो इस सबको आपको यदि पढ़ना हो तो आप पढ़ें, नहीं तो आप प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक करें। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि नेम जो है आप दो बार update कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ आप एक बार update कर सकते हैं और जेंडर एक बार update कर सकते हैं। अभी आपका सब बाकी है। और address जो है नो लिमिट, आप कितनों बार भी चेंज कर सकते हैं। और आपको इस address पे टिक करना है और प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दिख रहा है करेंट address फादर्स के नाम के साथ, और आपको जो update करना है वो आपको नीचे केयर ऑफ में हस्बैंड का नाम टाइप कर दें और आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको पिन कोड टाइप करना है और यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे अपना विलेज मतलब गांव का नाम, यहाँ पे आपको अपना पोस्ट ऑफिस चूज कर लेना है। तो फ्रेंड, इसके बाद select valid supporting document type, इस पे आपको क्लिक करना है। क्या दे रहे हैं इस, इसमें डॉक्यूमेंट के रूप में। तो फ्रेंड्स, हम इस पे जो है डॉक्यूमेंट के रूप में निवास प्रमाण पत्र दे रहे हैं, रेसिडेंट सर्टिफिकेट, तो इसलिए हम इस पे क्लिक करेंगे और इसको हम ओके करेंगे और कंटिन्यू टू अपलोड। तो हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो आप फ्रेंड यहाँ पे एक बार मिला लें, इसी प्रकार से चाहते हैं या तो आप कुछ एडिट करना चाहते हैं। यदि आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो इस पेंसिल का आइकन पे क्लिक करना है और आप फिर से एडिट कर सकते हैं। और इसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और इसका टर्म एंड कंडीशन पे टिक करेंगे। पेमेंट मेथड को हम सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, पेमेंट सक्सेसफुल हो, पेमेंट हो गया है और यहाँ पे कुछ समय ले रहा है। यहाँ जो है फिफ्टी रुपये का पेमेंट लिया गया। ऑनलाइन address update कर लीजिए, या तो आप हस्बैंड नेम या फादर्स नेम, जो भी आपको update करना हो फिफ्टी रुपये ही चार्ज लिए जाते हैं।
इसके बाद हम डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पे क्लिक करेंगे और ये जो है रिसीविंग हम कस्टमर को प्रिंट करके दे देंगे। सात दिनों के अंदर हमारा जो है डिटेल अपडेट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि आप किसी प्रकार का वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जल्द ही हम आपके लिए वो वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।